अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। ज़रूरी नहीं है, क्योंकि Teachmint बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint.
फाइनली दोस्तों, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आदेश जारी कर दिया है। हमारे स्कूल खुलने और पेपर के संबंधी एक आदेश जारी किया है, ठीक है। तो आइए आदेश देखते हैं क्या क्या फैसला हुआ है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे, हम तुम्हें पूरा आदेश पढ़ के सुनाएंगे, ठीक है। और यदि चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप यहाँ स्पष्ट देख सकते हैं कि एमपी में कल से खुलेंगे स्कूल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने लिया फैसला, पचास परसेंट क्षमता से लगेगी पहली पहली से बारहवीं तक की कक्षाएं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ एमपी में एक फरवरी यानी कल से स्कूल फिर से खुलेगी, कक्षा एक से बारहवीं तक सभी कक्षाएं पचास परसेंट की उपस्थिति के साथ संचालित होगी, ठीक है। कल से हमारी स्कूलें सभी चालू हो जाएंगी, जो कोरोना की वजह से शिवराज सिंह चौहान ने बंद कर दिए थे इकतीस जनवरी तक के लिए, वो कल से वापस से स्टार्ट हो जाएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्कूल खोलने के संबंध में चिकित्सा विशेषज्ञों से विचार विमर्श के बाद फैसला लिया। आवासीय विद्यालय और छात्रावास की पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ खोले जा सकेंगे। बोर्ड परीक्षा, हमारी जो परीक्षाएं हैं, बोर्ड परीक्षा के बारे में भी स्कूल शिक्षा मंत्री ने एक आदेश लिया है, यहाँ देख सकते हैं। स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार ने कहा कि सीएम के निर्देश के बाद एक फरवरी से स्कूल खुल जाएंगे। एमपी बोर्ड की परीक्षाएं का टाइम टेबल पहले से जारी कर दिया गया है, उसे हम ऑफलाइन मोड में समय पर कराने के प्रयास में। अगर कोई व्यवधान आता है तो फिर आगे का निर्णय लिया जाएगा। फिलहाल हम समय पर एग्जाम करवाने करवाएंगे। दसवीं की परीक्षाएं अठारह फरवरी से शुरू होकर दस मार्च तक और बारहवीं की परीक्षा सत्रह फरवरी से शुरू होकर बारह मार्च तक चलेगी। पहली बार पेपर सुबह दस बजे से दोपहर एक बजे के बीच होगा। छात्रों को सुबह आठ बजे पहुंचना होगा। एमपी में पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो एमपी बोर्ड की जो परीक्षाएं हैं ना, वो फरवरी में आयोजित हो रही है, पहला पहली बार ऐसा हो रहा है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देश पर इकतीस जनवरी तक स्कूल जो बंद रखने का आदेश हुआ था। कई प्रदेशों में पहले ही स्कूल खोलने का निर्णय लिया जा चुका है। मध्य प्रदेश में बोर्ड परीक्षाएं सत्रह फरवरी से शुरू होने वाली है। उन्नीस जनवरी को सीएम शिवराज सिंह ने कोरोना समीक्षा के पिछली बैठक में अन्य राज्यों की स्थिति को देखकर एक्सपर्ट से सलाह लेकर स्कूल खोलने का आदेश लेने के निर्देश दिए हैं। तो दोस्तों, एक फरवरी से हमारी स्कूल स्टार्ट हो रही है और जो बोर्ड एग्जाम की होने वाली थी, ठीक है, बहुत बच्चे पूछ रहे थे होंगे नहीं होंगे, अब आदेश जारी हो चुका है। मतलब कि यदि कोई समस्या नहीं आया, लॉकडाउन नहीं लगा तो पेपर निर्णय है और तुम्हारे पुराने ही टाइम टेबल के अनुसार ही पेपर होंगे, ठीक है। तो सभी बच्चे पढ़ाई जरूर करें।